Welcome to commerce academy. आज हमारी होलसेल की पार्ट सेकंड क्लास है। जैसा कि आप सभी जानते हैं, लास्ट क्लास के अंदर जो स्क्रीन के ऊपर जो आपको पॉइंट्स दिखाई दे रहे हैं वो वन बाय वन हमने आपको समझा दिए थे और इसी के साथ में आपको ये भी समझाया था कि होलसेल का बिजनेस होता कैसे है। तो आज की क्लास के अंदर ये जो पॉइंट आपको दिखाई दे रहे हैं वन बाय वन हम इन सब के प्रैक्टिकल करके देखते हैं। तो जैसे कि हम बात करें वन से लेके फाइव तक के पॉइंट की, तो सबसे पहले वन से लेके फाइव तक के पॉइंट्स को हम प्रैक्टिकल करते हैं और फिर आगे का हम प्रैक्टिकल करते हैं। तो अब चलते हैं टैली की स्क्रीन के ऊपर और प्रैक्टिकल करके देखते हैं। तो हमारी टैली की स्क्रीन ओपन हो चुकी है और यहाँ पे मैंने पहले से कंपनी बना के रखा है। तो कंपनी बनाने की एक नॉर्मल प्रोसेस होती है जो कि हम लास्ट क्लासेस में आपको बता भी चुके हैं। तो यहाँ से आपको क्या करना है कि जो वाउचर टाइप्स है, जैसे कि स्क्रीन पे मैंने आपको दिखाए थे कि purchase order, sales order, receipt note, delivery note. Receipt note और Delivery note को चालान के नाम से जाना जाता है और Rejection In और Rejection Out, इनके वाउचर टाइप को क्या करना होगा, आपको एनेबल करना होगा। तो क्या होता था कि टैली ईआरपी में तो हम क्या करते थे कि इन्वेंट्री में जाते और वहां से ये सारे के सारे ऑप्शन हम एनेबल कर लेते। लेकिन अगर अपनो प्राइम की बात करें और मैं यहाँ पे F11 प्रेस करूँ और इन दोनों को मैंने शो मोर फीचर और शो ऑल फीचर को यस कर दिया, तो जैसा कि आप स्क्रीन पे देख पा रहे हैं कि ऑर्डर से रिलेटेड कोई भी पॉइंट यहाँ पे नहीं आ रहा है, ना ही डिलीवरी चालान आ रहा है, ना ही Receipt note आ रहा है, ना ही इसमें Purchase order आ रहा है, ना ही Sales order आ रहा है, ना ही Rejection In आ रहा है, ना ही Rejection Out आ रहा है। किसी भी तरह के ऑर्डर्स के फीचर्स नहीं आ रहे हैं। अब यहाँ पे आपको एक ऑर्डर दिखाई दे रहा होगा जैसे एनेबल जॉब ऑर्डर प्रोसेसिंग, लेकिन मैं आपको क्लियर कर दूं एनेबल जॉब ऑर्डर प्रोसेसिंग अलग चीज होती है, ये भी हम पढ़ेंगे, आगे पढ़ेंगे, अभी नहीं पढ़ेंगे। तो नॉर्मली F11 में ऑर्डर का किसी भी तरह का कोई फीचर यहाँ पे नहीं दे के रखा है। तो अब हमें ये फीचर मिलेंगे कहाँ पे, तो मैं थोड़ा सा आपको यहाँ पे क्लियर करता हूँ। Tally Prime को काफ़ी इजी बनाया है और Tally Prime में डायरेक्टली ये भी जोड़ दिया गया है कि जो चीज़ जिससे रिलेटेड है, जो चीज़ जिससे रिलेटेड है वो चीज़ आपको वहां पे ही मिलेगी। जैसे मैं एग्जांपल देता हूं कि आपको सेल्स के अंदर जीरो वैल्यू एनेबल करनी है। जैसे हमारे कमेंट बॉक्स में काफ़ी सारे क्वेश्चंस भी आ रहे हैं कि सर जो आपने असाइनमेंट फर्स्ट दिया था उसमें एक एंट्री है एनेबल जीरो वैल्यू ट्रांजैक्शंस, तो उसे आप उसे एनेबल कैसे करना है, तो वो एनेबल कैसे होगी, वाउचर टाइप में जाके होगी। यानी सेल्स को आपको वाउचर टाइप को अल्टर कर लेना है और वहां पे आपको एनेबल जीरो वैल्यू आपको मिल जाएगा। अगर नहीं मिलता है तो इसका नेक्स्ट वीडियो हम असाइनमेंट वन का सॉल्यूशन ही लेके आ रहे हैं, उसमें आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा। अब इसके ऊपर बात करते हैं। तो ये जो Delivery note हुए, Receipt note हुए या ऑर्डर्स की एंट्रियां हुई, वो किससे रिलेटेड है, वो वाउचर टाइप से रिलेटेड है। तो वाउचर टाइप के अंदर ही उनको आप एनेबल कर पाएंगे। कैसे करेंगे देखते हैं। तो मैं एक काम करता हूँ, सीधा वाउचर के ऊपर चलता हूँ। तो मैं वाउचर के ऊपर गया, एंटर प्रेस किया। यहाँ पे राइट साइड में आप देखिए कि जैसे रिसिप्ट आ रहा है, तो रिसिप्ट के ऊपर मैंने क्लिक किया तो यहाँ पे शो हो रहा है credit note और Rejection In. और मैंने सेल्स पे क्लिक किया तो देखिए यहाँ पे Sales order, Delivery note और सेल्स भी आ रहा है। परचेज पे क्लिक किया और देखिए Purchase order भी आ रहा है, लेकिन ये दोनों हाईलाइट नहीं है, जैसे कि आप देख पा रहे हैं ये दोनों ही क्या नहीं है, हाईलाइट नहीं है। तो इनको आपको एनेबल करना होगा। तो कैसे होगा एनेबल? तो यहाँ पे आप देखिए कि आपको एक बटन मिल रहा है एफ टेन अदर वाउचर, या तो आप एफ टेन प्रेस कर दीजिए या माउस से इसके ऊपर क्लिक कर दीजिए। तो अदर वाउचर के अंदर ये सारे के सारे वाउचर टाइप को आपको एनेबल करना होगा। तो हम क्या करेंगे, अदर वाउचर्स पे क्लिक करेंगे और यहाँ पे आप देखिए शो इनएक्टिव आ रहा है। तो आपको क्या करना है, यहाँ से शो इनएक्टिव के ऊपर एंटर प्रेस करना है। अब ये देखिए जो लाइट कलर के अंदर आ रहे हैं, व्हाइट कलर में आ रहे हैं, वो सारे के सारे इनएक्टिव है। तो यहाँ से आपको वन बाई वन एनेबल करना होगा। ये एक साथ एनेबल नहीं होंगे, वन बाई वन एनेबल होंगे, तो इस चीज़ का थोड़ा ध्यान रखिएगा। तो सबसे पहले जैसे मैं Delivery note को एनेबल करता हूँ तो मैंने इसके ऊपर एंटर प्रेस किया और इसने पूछा कि भाई एक्टिवेट करना है, तो इसको क्या कर दिया, यस कर दिया। ठीक है, ये देखिए मेरा Delivery note एनेबल हो गया। फिर से मुझे अदर वाउचर पे जाना होगा, शो इनएक्टिव पे जाना होगा और ये वन बाई वन मैंने मेरे को इन सभी को एनेबल कर लेना है। जैसे मैंने अब किसको एनेबल किया, Receipt note को एनेबल किया और यस, जिसका मुझे यूज़ करना है उसी को एनेबल करें, ऐसे सबको एनेबल ना करें। ठीक है, अब जैसे एक हमारा Rejection In हो गया, सेम प्रोसेस Rejection Out के लिए, तो मैं यहाँ पे गया Rejection Out. अब मुझे क्या एनेबल करना है, Purchase order और Sales order. तो यहाँ से मैंने शो इनएक्टिव पे एंटर प्रेस किया और यहाँ पे हम जाएंगे, ये देखिए ऑर्डर वाउचर के अंदर Purchase order, Sales order है। इस चीज़ का ध्यान रखिएगा, जॉब वर्क आउट ऑर्डर और जॉब Work In order, इन दोनों को आप एक्टिव ना करें। ये अलग चीज़ है जो कि मैं आपको आने वाले assignments के अंदर क्लियर करवा दूंगा अच्छे से। तो अभी आपको Purchase order को क्या करना है, यस करना है, और सेम हम क्या करते हैं, Sales order को भी इसी तरह से क्या कर लेते हैं, यस कर लेते हैं। तो ये अब आपको अच्छे से क्लियर हो गया होगा। ये वन बाई वन मैंने आपको सारे के सारे एनेबल करना बता दिया। ठीक है, तो हमारे सारे के सारे वाउचर टाइप एनेबल हो चुके हैं। तो एंट्री करने से पहले मैं इसकी आपको स्टॉक समरी और बैलेंस शीट दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे बैलेंस शीट देखने के लिए गो टू पे जाना है, डायरेक्टली हम जा सकते हैं और यहाँ पे बैलेंस शीट देखिए। तो आप देख पा रहे हैं किसी भी तरह की मैंने कोई एंट्री नहीं की है, कुछ भी नहीं है मेरे पास में। स्टॉक समरी भी देख लेते हैं, एस्केप पे प्रेस किया, गो टू पे गया और यहाँ पे डायरेक्टली मैंने स्टॉक समरी और ये एंटर प्रेस किया। देखिए किसी भी तरह का कोई भी मेरे पास स्टॉक नहीं है, किसी भी तरह की मैंने कोई भी एंट्री नहीं करके रखी है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले मार्केट ऑर्डर लेके आएंगे। मार्केट से क्या लेके आएंगे, ऑर्डर लेके आएंगे। उस ऑर्डर के बिहाफ पे हम आगे ऑर्डर देंगे, आगे से माल लेंगे और फिर हमारे रिटेलर्स को डिस्ट्रीब्यूट कर देंगे। और यहाँ पे हम challan की प्रोसेस भी फॉलो करेंगे, Rejection In भी फॉलो करेंगे, Rejection Out भी फॉलो करेंगे, बिल भी रिसीव करेंगे। तो एंट्री करने से पहले मैं थोड़ा सा आपको फिर से रिवाइज करा देता हूँ।
सबसे फर्स्ट स्टेप है मार्केट से ऑर्डर लेके आएंगे। तो मार्केट से ऑर्डर लाने को हम क्या कहेंगे, Sales order कहेंगे, ठीक है। फिर उस ऑर्डर के बिहाफ पे हम हमारी सीनियर पार्टी यानी हमसे जो बड़ा मैन्युफैक्चर हुआ चाहे होलसेलर हुआ उसको ऑर्डर देंगे। तो हमने ऑर्डर दिया, कौन सा दिया, Purchase order. मार्केट से क्या लेके आए, Sales order, ठीक है। ये दो एंट्री कर दी। अब हमारे पास से क्या हुआ, आगे से माल आ गया, तो माल आने की एंट्री किसमें करेंगे, Receipt note की। फिर हम क्या करेंगे, हमारे जो डिस्ट्रीब्यूटर है या जो हमारे रिटेलर है उनको माल भिजवाएंगे। तो माल भिजवाने की एंट्री क्या होगी, Delivery note की। अब हम क्या करेंगे, उन्हें बिल भिजवाएंगे, तो बिल भिजवाने की एंट्री क्या होगी, सेल्स की। तो नॉर्मली जो ऑर्डर के जो ट्रांजैक्शंस होते हैं, होलसेल के जो ट्रांजैक्शंस होते हैं, वो एक एंट्री के अंदर तीन एंट्री होती है। यानी प्रॉपर वे के अंदर अगर मैं रिटेल से अगर कंपेयर करूं तो रिटेलर ने क्या करा, माल बेचा तो सिंगल एंट्री कर देगा सेल्स के अंदर। लेकिन जब होलसेलर गुड्स की सप्लाई करता है तो उसे मिनिमम थ्री एंट्री करनी होती है। क्यों? क्योंकि पहले तो वो ऑर्डर लेके आएगा, फिर माल भिजवाएगा, फिर बिल भिजवाएगा। अब यहाँ पे आप सभी के माइंड में क्वेश्चन आ रहा होगा कि सर वो माल के साथ में भी तो बिल भिजवा सकता है। देखिए ध्यान से समझिएगा, ऑर्डर तो लेके आया वो हमारी मजबूरी थी, क्यों? क्योंकि हमें आगे से माल मंगवाना था, लेकिन माल हमने मंगवा लिया और फिर पार्टियों को माल भिजवा दिया, तो उसी के साथ में यानी उस गाड़ी के साथ में ही क्यों ना हम चालान के साथ में बिल ही सेंड कर दें। डबल प्रोसेस क्यों करें? डबल प्रोसेस इसलिए की जाती है क्योंकि उनको स्कीम दी जाती है। क्या दी जाती है? स्कीम दी जाती है। स्कीम का सेंस यूं हुआ कि जो चालान के ऊपर जो रेट लिखी हुई है, जैसे चालान के अंदर किसी बॉटल की रेट लिखी हुई है 150, ठीक है, और एमआरपी उसकी 155, तो नॉर्मली हमें यही लगता है कि पाँच रुपए का मार्जिन है, लेकिन ऐसा नहीं है, वो चालान होता है। चालान के बाद में जो पार्टी हमें टाइम पे पेमेंट कर देती है या कंपनी की अलग-अलग स्कीम चलती है, तो जो बिल भिजवाया जाता है उसके अंदर स्कीम दी जाती है और बिल के अंदर इजीली 5 से 10% या अलग-अलग कंपनी की अलग-अलग स्कीम्स रहती है। जैसे हम लोग बेकरी के आइटम्स की बात करें तो वहाँ पे वो 25% तक डिस्काउंट हो जाता है, तो वो उनको डिस्काउंट, डिस्काउंट लगा के बिल भिजवाया जाता है। तो ये डिफरेंसेस रहते हैं, प्रैक्टिकल करते हैं, अच्छा समझ में आएगा। तो मैं क्या कर रहा हूँ, सीधा गेटवे ऑफ टैली पे आ जाता हूँ, ठीक है, और यहाँ पे मैं वाउचर्स पे गया। सबसे पहले हम Sales order की एंट्री करते हैं। तो Sales order मैंने वाउचर टाइप ओपन करके रखा है। आ, तो मेरा एक क्लाइंट है जिसे मैं लेजर बना लेता हूँ, और ये मैंने राहुल सी आर के नेम से एक लेजर क्रिएट कर लिया, ठीक है, और ये मैंने सन्ड्री डेप्टर पे बनाया, कंट्रोल ए से सेव कर रहा हूँ डायरेक्टली। अब इसने क्या किया, मुझे ऑर्डर दिया है, ठीक है, और मैंने ऑर्डर नंबर 1 ही ले लेता हूँ, ठीक है। ये सेल्स में एंट्री हो गई। आइटम मैंने पहले से बना के रखे, तो आइटम 1 का इसने मुझे ऑर्डर दिया 100 पीस का, और ये मैंने सिर्फ सेवन फिफ्टी रुपीज़ के अंदर इसको लगा लिया, ठीक है। और ये आइटम 2 का मैंने ले लिया ऑर्डर। तो यहाँ पे जो अपने रेट्स वगैरह लिख रहे हैं इनका कोई सेंस नहीं होता, लेकिन फिर भी एक, अ, फॉर्मेलिटी के लिए रेट दी जाती है। जैसे आप देख रहे होंगे ये नेगेटिव स्टॉक आ रहा है, ये इसीलिए आ रहा है क्योंकि इस तरह का माल हमारे पास में अभी नहीं है। तो वन बाई वन करके क्या है कि मुझे इस तरह से मार्केट से ऑर्डर ले लेना है। अब जैसे कि आपने देखा होगा इस Sales order की एंट्री के अंदर मैंने किसी भी तरह का सी जी एस टी और एस जी एस टी नहीं लगाया, यानी जी एस टी के लेजर सेलेक्ट नहीं करे। क्यों नहीं करे? कि उसका कोई सेंस नहीं है, ये सिर्फ एक डाटाबेस क्रिएट करता है। तो मैंने ये एंट्री कर ली है। तो जैसे ही मैंने अब ये Sales order की एंट्री करी, मैं आपको फिर से स्टॉक समरी दिखाता हूँ। तो अपना पूरा पीछे आ जाते हैं और ये गो टू में गए और ये सीधा मैंने स्टॉक समरी आपको शो किया। तो आप देखिए किसी भी तरह कोई स्टॉक नहीं आया या कोई गया नहीं है, कोई इस तरह से कोई माइनस में नहीं आया। क्यों? क्योंकि जो भी ऑर्डर की एंट्री की जाती है वो किसी भी तरह से किसी अकाउंट्स को और इन्वेंट्री को इफेक्ट नहीं करती है। अब मैं क्या करूंगा, सेम आगे ऑर्डर दे रहा हूं, जहां से मैं माल खरीदता हूं उसको मैं ऑर्डर दे रहा हूं। वो ऑर्डर मैं कौन सा दूंगा, Purchase order दूंगा। तो एस्केप प्रेस किया मैंने, यहाँ पे मैं परचेज पे गया और Purchase order पे मैंने क्लिक कर दिया। यहाँ इसकी जो शॉर्टकट की है वो कंट्रोल प्लस एफ नाइन है और जो कंप्लीट Tally Prime की जो शॉर्टकट कीज है वो आपको हमारे टेलीग्राम ग्रुप में मिल जाएगी। तो जो अभी तक हमारे टेलीग्राम ग्रुप में ज्वाइन नहीं करें वो ज्वाइन करें, क्योंकि वहाँ से हमारे कुछ assignments भी मिलेंगे और कुछ नोट्स भी वो आपको वहीं पर अवेलेबल होंगे। ठीक है, तो यह Purchase order की एंट्री कर रहे हैं, तो परचेज में दे देता हूँ, मोहन को कर देता हूँ। ठीक है, ये नॉर्मली ये फॉर्मेलिटी में अपनों फिल नहीं कर रहे हैं। और यहाँ पे भी मैं ऑर्डर नंबर इसको कर देता हूँ, जिससे मैंने P U dash zero one मैंने कर दिया। ठीक है, परचेज की। और आइटम वन के लिए मैंने अप्लाई किया फाइव थाउजेंड। ठीक है, रेट जो भी। और आइटम टू है, इसके लिए भी मैंने फाइव थाउजेंड के लिए अप्लाई किया और ये मैंने एंट्री कर दी। यानी मैंने क्या किया, ऑर्डर दिया है आइटम का, तो मैंने ऑर्डर दे दिया है और मार्केट से ऑर्डर लेके भी आ गया। अब मुझे क्या मिला आगे से, यानी मेरे जो होलसेलर से मुझे गुड्स की रिसीव हो गई है। तो अब हम माल को रिसीव करेंगे। तो रिसीव करने की एंट्री होती है Receipt note की। तो Receipt note है परचेज से रिलेटेड है, तो Receipt note का वाउचर टाइप किसमें मिलेगा, परचेज में मिलेगा। तो आपको इस परचेज के ऊपर क्लिक करना है और ये जो Receipt note है इसके ऊपर आप क्लिक कर देंगे। ठीक है, कंट्रोल प्लस एफ नाइन इसकी शॉर्टकट की होती है। इसका, इसको हम Receipt note और Delivery note को challan भी बोलते हैं, तो इसका थोड़ा ध्यान रखिए, काफ़ी लोग कंफ्यूज हो जाते हैं कि सर challan तो रिसीव ही नहीं किया आपने। Receipt note और Delivery note को ही challan कहा जाता है। तो मैं यहाँ से एक नंबर ले लेता हूँ जिसे मैंने सीख के, और ये फोर वन एट का नंबर ले लिया Receipt note पे। पार्टी मेरी मोहन थी। और यहाँ पे आप देख सकते हैं, ये देखिए लिस्ट ऑफ ऑर्डर। तो वन बाई वन मैं जिस भी पार्टी को जितने भी ऑर्डर दूंगा वो सारे के सारे इस लिस्ट के अंदर दिखा देंगे। तो इस पार्टी को मैंने सिंगल ऑर्डर दिया था तो मैं सिंगल ऑर्डर ही ले रहा हूँ। हालांकि जो असाइनमेंट मैं आपको दूंगा होलसेल का, उसमें काफ़ी मल्टीपल ऑर्डर्स हम देंगे, मल्टीपल ऑर्डर्स रिसीव करेंगे और भी काफ़ी ज़्यादा एडवांस चीज़ें होगी। अभी हम बेसिक्स के अंदर वन बाई वन ये सारे जो पॉइंट जो मैंने स्क्रीन पे दिखाए थे उनका मैं वन बाई वन आपको प्रैक्टिकल दिखा रहा हूँ। फिर मैं आपको असाइनमेंट दूंगा, वो असाइनमेंट आप सॉल्व करेंगे, उसमें किसी तरह की कोई प्रॉब्लम आएगी वो comments section में लिखेंगे, उसका हम सॉल्यूशन देंगे। और फिर जो कंप्लीट असाइनमेंट का जो सॉल्यूशन का वीडियो है वन बाई वन एंट्री का, वो मैं आपके साथ में लेके आऊंगा। ठीक है, तो उसको हम परचेज में ले लेते हैं। ऑर्डर नंबर है वो मैंने रिसीव किया है और ये मैंने एंटर एंटर प्रेस किया है, कंट्रोल ए भी प्रेस कर सकते हैं, नॉर्मल फॉर्मेलिटी है। ठीक है, अब यहाँ पे देखिए कि जो मैं ऑर्डर मैंने दिया आगे, ठीक है, यहाँ पे challan नंबर आ गया, देखिए ट्रैकिंग नंबर challan नंबर है। और ये जो क्वांटिटी है। तो मैंने आगे लिखवाई थी 5000 क्वांटिटी लिखाई थी, लेकिन उन्होंने मुझे कितना भेजा, 4000 क्वांटिटी ही सेंड किया, ठीक है। और आइटम टू की जो क्वांटिटी मैंने आगे लिखवाई थी 5000, लेकिन उन्होंने मुझे सेंड करी 3500। रेट्स ये की आ गई। यहाँ पे आप C G S T S G S T अगर लगाना चाहे तो लगा दें, बेटर रहेगा कि चालान के अंदर लगाई दें, क्योंकि चालान के अंदर जो रेट होती है वो लग के आती है। अब देखो ऑर्डर की जब एंट्री करी तो किसी भी तरह का कोई भी अकाउंट या स्टॉक समरी इफेक्ट नहीं हुई, लेकिन जैसे मैं Receipt note की एंट्री करूंगा तो इफेक्ट होगा। वो इफेक्ट किस पे होगा? ओनली इन्वेंट्री पे इफेक्ट होगा। मैं रिपीट कर रहा हूं, चालान की जब हम एंट्री करते हैं, यानी चाहे Receipt note की एंट्री करें चाहे Delivery note की एंट्री करें, इनका जो इफेक्ट होता है वो लेजर पे नहीं होता है, इनका इफेक्ट ओनली इन्वेंट्री पे होता है, नंबर ऑफ क्वांटिटी के ऊपर ही होता है और इसका कोई भी सेंस नहीं होता है। एंट्री करके स्टॉक समरी चेक करते हैं। तो ये एंट्री मैंने क्या किया, ई वे बिल को नो कर लेते हैं अभी, और ये मैंने एंट्री को एक्सेप्ट कर लिया, ठीक है। पेज अप करके दिखा रहा हूँ, तो ये मैंने एंट्री कर ली है और इस तरह का मैंने स्टॉक रिसीव कर लिया है। स्टॉक समरी देखते हैं, तो गो टू बटन पे जाते हैं जो काफ़ी पावरफुल बटन है, और मैं सीधा गया स्टॉक समरी के ऊपर। तो ये आप ये देखिए कि स्टॉक आ चुका है, आइटम वन के 4000 पीसेस आ चुके हैं और आइटम टू के 3500 पीसेस आ चुके हैं। अकाउंट चेक करते हैं, तो मैं सीधा गया गो टू पे और मैं सीधा आपको लेके चलता हूँ, अ, बैलेंस शीट के ऊपर। तो यहाँ पे आप देखिए बैलेंस शीट के अंदर करंट लाइबिलिटी आ रहा है। अब आपके माइंड में आ रहा होगा कि सर आप तो कह रहे थे कि इसका लेजर का बैलेंस तो इफेक्ट ही नहीं करता Receipt note की एंट्री यानी चालान की एंट्री, लेकिन बैलेंस शीट में तो करंट लाइबिलिटी के अंदर ड्यू दिखा रहा है। एकदम सही कहा आपने। चलो एंटर प्रेस करते हैं किसकी लाइबिलिटी है। तो मैंने जैसे सन्ड्री क्रेडिटर के, के ऊपर एंटर प्रेस किया, ये देखने के लिए कि किन किन लोगों की लाइबिलिटी है, यानी ये माल मैं किससे खरीद के लाया हूं और ये पैसा मुझे किसे पे करना है। और जैसे ही मैंने सन्ड्री क्रेडिटर के ऊपर एंटर प्रेस किया तो मेरे सामने क्या ऑप्शन आ रहा है, परचेज बिल्स टू कम, यानी परचेज का जो बिल है वो अभी तक आया नहीं है। तो जब तक हमें बिल रिसीव ही नहीं हुआ तो हमारी किसी भी तरह की लाइबिलिटी नहीं बनती है। फिर से एंटर प्रेस करता हूं, तो जैसे मैंने एंटर प्रेस किया तो यहां पे देखिए क्या लिखा हुआ है, goods receive but bill not receive, यानी गुड्स तो आ गया हमारे पास में लेकिन बिल नहीं आया। अब इतना तो आप सभी समझदार हो कि जब तक बिल ही नहीं आएगा तब तक हमारी पेमेंट की किसी भी तरह की लाइबिलिटी नहीं होती है। तो ये अब आपको चीज अच्छे से क्लियर हो गई होगी। अब सेम प्रोसेस हम सेल्स में करते हैं, ठीक है। जो प्रोसेस हमने अभी परचेज में करी है सेम प्रोसेस हम सेल्स में करके देखते हैं। तो मैं एस्केप प्रेस करा मैंने और यहाँ पे मैं गया सीधा, अ, सेल्स के ऊपर क्लिक किया मैंने और Sales order के ऊपर मैंने क्लिक कर दिया, ठीक है। Sales order voucher type change हो चुका है और मैं ऑर्डर, अ, ऑर्डर जो है कंप्लीट कर रहा हूँ। अ, एक सेकेंड, ऑर्डर तो हमने ले लिया था ना, ऑर्डर तो हमने ले लिया था, अपनो डिलीवरी कर देते हैं माल की। तो मैं सीधा Delivery note पे मैंने क्लिक किया और यहाँ पे मैंने राहुल सी आर लिया। ये देखिए एक नंबर ऑर्डर में हमने लिया था और वन नंबर यहाँ पे आ चुका है। एंटर प्रेस किया मैंने ये देखिए तो ये कंप्लीटली आ गया। अब इसके अंदर जो रेट थी वो तो ऐसी की ऐसी है, और मैं कंप्लीट इसको जो गुड्स है और इसकी मैं एंट्री कंप्लीट कर लेता हूँ, ठीक है। और ये मैंने क्या कर ली, एंट्री को कंप्लीट कर लिया है। और ये ई वे बिल के लिए नोटिफिकेशन आया है और एच एस एन के लिए आया है, तो मैंने एच एस एन इनपुट नहीं किया था और नहीं जो ई वे बिल है वो नहीं लगाया, क्योंकि आप सभी जानते हैं फिफ्टी थाउजेंड के ऊपर जो भी बिलिंग होती है उसके लिए ई वे बिल कंपलसरी होता है, ठीक है। तो ये मेरी एंट्री हो चुकी है। स्टॉक समरी चेक करते हैं, तो सीधा गए हम गो टू के ऊपर और सीधा स्टॉक समरी को मैंने चेक किया। ये देखिए जो मेरी इन्वेंट्री है वो लेस हो चुकी है। क्या हो चुकी है? इन्वेंट्री लेस हो चुकी है। आप सभी जानते हैं अभी क्या इन्वेंट्री थी और वो इन्वेंट्री लेस हो चुकी है। अब हम क्या करते हैं, फिर से बैलेंस शीट को देखते हैं। तो मैं सीधा यहाँ पे गया और मैंने क्या किया, बैलेंस शीट को देखा। अब आप देखो यहाँ पे मेरे पास में राइट साइड में, अ, सन्ड्री डेप्टर्स का भी बैलेंस आ रहा है और सन्ड्री क्रेडिटर्स का भी बैलेंस आ रहा है। तो सन्ड्री क्रेडिटर का तो अभी हमने देख लिया था, सन्ड्री डेप्टर को देख लेते हैं, यानी जिनको मैंने माल बेचा है उसके ऊपर मैंने एंटर प्रेस किया तो सेम वही चीज लिखा हुआ आ रहा है, सेल्स बिल्स टू मेक, यानी बिल अभी तक नहीं बनाया गया है। और एंटर प्रेस करते हैं तो सेम वही चीज लिखा हुआ आ गया कि गुड्स तो डिलीवर हो चुका, यानी मैंने माल तो भिजवा दिया है लेकिन अभी तक मैंने बिल नहीं बनाया है। तो जब तक मैं बिल बना के पार्टी को नहीं दूंगा तो पार्टी की किसी भी तरह की लायबिलिटी नहीं है मुझे पेमेंट करने की। सेम प्रोसेस जहां से मैंने माल खरीदा है और उन लोगों ने अभी तक मुझे, यानी मेरे सन्ड्री क्रेडिटर्स ने अभी तक मुझे बिल बना के नहीं दिया है, सिर्फ चालान ही भिजवाया है, तो मेरी भी किसी भी तरह की कोई लायबिलिटी अभी तक नहीं बनी है कि मैं उन्हें पेमेंट करूं, ठीक है, क्लियर हुआ। अब यहां पे हम एक काम करते हैं, एक सिचुएशन और लेके आते हैं। सिचुएशन ये है कि जिन पार्टी को मैंने, यानी अभी जो मोहन को मैंने जो सप्लाई की है जितने भी क्वांटिटी की, जैसे बिल निकालता हूं मैं फिर से, हाँ ये देखिए अकाउंटिंग वाउचर पेज अप, ये देखिए, तो ये मैंने अभी सप्लाई की है राहुल को है, और ये मैंने सप्लाई ये की है कि आइटम वन है उसकी हंड्रेड क्वांटिटी मैंने इसको दी है और आइटम टू है उसकी फाइव हंड्रेड क्वांटिटी मैंने इसको दिया है। तो इसने क्या किया, टेन टेन आइटम दोनों के ही टेन टेन आइटम इसने मुझे वापस भिजवा दिए, उसे लगा कि ये खराब है, ठीक है। तो अभी क्या हुआ, ऑर्डर लिया मैंने किससे, राहुल से, फिर मैंने क्या किया, चालान भिजवाया है और चालान रिसीव करके ही उसने दोनों आइटम के टेन टेन पीस मुझे वापस भिजवा दी। तो इस सिचुएशन के अंदर हम सेल्स रिटर्न में एंट्री नहीं करेंगे। क्यों? क्योंकि अभी तक हमने उसे बिल नहीं दिया है। तो ये एंट्री हम किसमें रिसीव करेंगे, Rejection In में करेंगे, ठीक है। और अगर वही चीज मैंने परचेज रिटर्न किया होता, यानी अभी मेरे पास में, अ, मैंने, अ, सप्लाई की है, इनवर्ट सप्लाई की है और अभी तक बिल नहीं आया, तो खरीदा हुआ माल मैं अब वापस करूंगा कब, चालान के साथ में, तब मैं क्या करूंगा, Rejection Out करूंगा। क्यों? क्योंकि Rejection In और Rejection Out लेजर के बैलेंस को इफेक्ट नहीं करते हैं। फिर से रिपीट कर रहा हूं, जब भी हम चालान रिसीव करते हैं या चालान देते हैं वो ओनली स्टॉक आइटम की क्वांटिटी को इफेक्ट करते हैं। तो जो चीज क्वांटिटी को इफेक्ट कर रही है तो उसी के अंदर ही हमें रिटर्न करना है। और Rejection In और Rejection Out सिर्फ क्वांटिटी को ही इफेक्ट करते हैं। और सेल्स रिटर्न और purchase return quantity plus account के बैलेंस दोनों को इफेक्ट करते हैं। तो अभी हम क्या करते हैं, Rejection In कर लेते हैं। तो एंट्री हम करते हैं Rejection In के अंदर। तो Rejection In के लिए आपको क्या करना है, रिसिप्ट पे क्लिक करना है और यहाँ पे Rejection In आ रहा है, कंट्रोल प्लस एफ सिक्स इसकी शॉर्टकट की है। तो Rejection In के ऊपर मैंने क्लिक किया, लेजर नेम मैंने ले लिया है राहुल सी आर, और यहाँ पे मेरे को नंबर ऑफ आइटम ले लेने हैं। तो आइटम वन की टेन पीस मैं रिटर्न कर रहा हूँ, ठीक है, और आइटम टू आ गया और इसकी भी मैं क्या कर रहा हूँ, जो टेन पीस है वो रिटर्न कर रहा हूँ। और ये मैंने एंट्री कर दी, Rejection In की मैंने एंट्री कर ली है, यानी एक तरीके से ये मेरा सेल्स रिटर्न था। तो ये भी मेरा क्या हुआ, क्लियर हो चुका है। अब हम क्या करते हैं कि राहुल को बिल सेंड कर देते हैं। क्या कर देते हैं, राहुल को बिल सेंड कर देते हैं। तो उसके लिए हमें क्या करना होगा, सेम यहाँ से डायरेक्टली कर लेते हैं और सेल्स पे एंट्री करनी है, यानी बिल रिसीव करने की एंट्री परचेज में होगी और बिल सेंड करने की एंट्री किसमें होगी, सेल्स में होगी। तो पार्टी नेम क्या हुआ, राहुल सी आर हुआ। ये देखिए डिलीवरी चालान नंबर आ गया ना, एक नंबर चालान था, एंटर प्रेस किया मैंने। ये बेसिक फॉर्मेलिटीज है, आ, करना चाहो तो कर लीजिए, ठीक है। सेल्स हो गया। अब यहाँ पे देखिए कि मैंने इसको एक स्कीम दी है। क्या स्कीम दी है कि हम सेपरेट डिस्काउंट दे रहे हैं टेन परसेंट। क्या दे रहे हैं, सेपरेट डिस्काउंट दे रहे हैं टेन परसेंट। तो यहाँ पे अपना टेन परसेंट सेपरेट डिस्काउंट का ऑप्शन ओपन कर लेते हैं। तो उसके लिए मैं क्या करूँगा, एफ इलेवन में जाऊँगा, ठीक है, और यहाँ पे आप देखिए मुझे ऑप्शन मिल जाता है कि use discount column in invoices, ठीक है, और इसको मैंने क्या किया, यस कर लिया। और यहाँ पे मैंने इजीली टेन परसेंट जो डिस्काउंट है यहाँ पे मैंने मेंशन कर दिया, ये देखिए। तो इस तरह से बिल के अंदर स्कीम्स जुड़ के आ जाती है। तो चालान होता है वो सिर्फ पब्लिक को दिखाने के लिए होता है, एक्चुअल में बिल में रेट का डिफरेंस काफ़ी ज़्यादा होता है। तो टेन टेन परसेंट का क्या हो गया, मैंने डिस्काउंट दे दिया और उसके हिसाब से मेरी जीएसटी की रेटेड रेट्स वगैरह हो गई। अब मैं क्या करूँगा, इसका चेक करूँगा बैलेंस शीट, ठीक है। अभी जो वार्निंग आई थी वो एच एस एन नंबर के लिए आई थी और ई बिल के लिए आई थी, ठीक है। अब हम क्या करते हैं, बैलेंस शीट को चेक करते हैं और मैं सीधा गया कंट्रोल जी के अंदर और यहाँ पे मैंने किया बैलेंस शीट अल्टर एफ वन और यहाँ पे सन्ड्री डेप्टर आ रहा है एट वन टू और एंटर प्रेस किया मैंने इसके ऊपर, तो आपको शो हो रहा है राहुल सी आर, यानी अब वो लिखा हुआ नहीं आ रहा सेल्स बिल्स टू मेक, क्योंकि बिल बन चुका है। अब राहुल की लाइबिलिटी हो गई है हमें पेमेंट करने की, तो राहुल अब हमें पेमेंट कर सकता है। तो पेमेंट के जैसे राहुल पेमेंट करेगा तो हम रिसिप्ट में एंट्री कर लेंगे एफ सिक्स के अंदर। तो ये चीज़ आपको क्लियर हो चुकी है अच्छे से। सेम यही प्रोसेस आपको परचेज में करनी है, वो भी मैं करके आपको दिखा देता हूँ। तो परचेज में क्या होगा, हम बिल रिसीव कर लेते हैं। तो बिल रिसीव की एंट्री को किस में करना है आपको, आपको बिल रिसीव की एंट्री करनी है एफ नाइन के अंदर। जैसे बिल का नंबर जो भी है ये आ गया, ठीक है, और ये हमारा मोहन आ गया, ये सी के फोर वन एट गया चालान नंबर आ गया हमारा, और यहाँ पे सेम अपनों को इसके अंदर मिल गया 25% डिस्काउंट उन्होंने हमें दे दिया, ठीक है। और भी तरह तरह के डिस्काउंट होलसेल में अलग तरीके से लगाए जाते हैं, जो कि असाइनमेंट के अंदर आपको अच्छे से क्लियर हो जाएगा। और जिन कैंडिडेट्स ने अभी तक असाइनमेंट फर्स्ट क्लियर नहीं किया है या वो कैंडिडेट जो आज हमारी वीडियो को फर्स्ट टाइम देख रहे हैं, तो मैं बता दूं कि हमारा कंप्लीट कोर्स चल रहा है Tally Prime के ऊपर, एडवांस लेवल का लाइव ट्रेनिंग हमारी सारी की सारी चल रही है, यानी as a real practical accounting हम सिखा रहे हैं। तो प्ले लिस्ट के अंदर one by one classes attend करें, हमारे असाइनमेंट सॉल्व करें, उन असाइनमेंट के सॉल्यूशन भी हमने साथ में दे के रखे हैं। और फिर भी अगर आपको कोई एंट्री में ऐसा लगे कि आप बेटर क्लियर नहीं कर पा रहे हैं या अभी भी आपको कोई इशू है, तो comments section में क्वेश्चन डालना ना भूलें, हम नेक्स्ट वीडियो के अंदर आपके सारे डाउट्स क्लियर कर देंगे, ठीक है। तो ये भी एंट्री हमारी हो चुकी है और यहाँ पे भी हम एक बैलेंस शीट को चेक कर लेते हैं। और यहाँ पे अब आप देखिए, जैसे ही आप सन्ड्री क्रेडिटर के ऊपर एंटर प्रेस करेंगे तो पार्टी का नाम आ गया है। तो ये हमारा पॉइंट क्लियर हो चुका है, यानी हमने क्या क्या पढ़ लिया, Sales order पढ़ लिया, Purchase order पढ़ लिया, चालान पढ़ लिया दोनों टाइप्स के, और Rejection In भी अपनों ने पढ़ लिया है। अब हम पढ़ते हैं परचेज रिटर्न और सेल्स रिटर्न। तो नॉर्मल सी बात है, परचेज रिटर्न और सेल्स रिटर्न कब होगा, जब बिल आ जाएगा। अब हम क्या कर रहे हैं, टेन टेन आइटम रिटर्न कर रहे हैं। किसको रिटर्न कर रहे हैं, जिस पार्टी से हमने माल खरीदा था। तो यहाँ पे अब आपको Rejection Out नहीं करना है, क्या करना है, परचेज रिटर्न करना है। अब हम परचेज रिटर्न के बारे में पढ़ते हैं। तो परचेज रिटर्न कब होगा, इनवॉइस लेने के बाद में हमारा परचेज रिटर्न होता है। अगर हम इनवॉइस नहीं लेते और उसी वक्त ही अगर माल को रिटर्न कर रहे होते तो हम Rejection Out करते, जैसे कि हमने सेल्स में Rejection In किया था। लेकिन अब हम क्या करते हैं, परचेज रिटर्न करते हैं। अब हम एक काम करते हैं, एक रिटर्न की एंट्री भी कर लेते हैं। तो हम रिटर्न की एंट्री करते हैं परचेज रिटर्न की, क्योंकि हमने बिल रिसीव कर लिया है, अब माल को वापस भेज रहे हैं तो परचेज रिटर्न की एंट्री कर रहे हैं। और अगर, और अगर हमने बिल रिसीव नहीं किया होता और फिर हम रिटर्न कर रहे होते तो हम किसके अंदर एंट्री करते, Rejection Out के अंदर इसकी एंट्री करते, ठीक है। तो अब एक काम करते हैं, debit note ओपन कर लेते हैं। तो उसके लिए मुझे क्या करना होगा, पेमेंट पे जाना होगा और यहाँ पे देखिए debit note आ रहा है। तो जैसे ही आपने debit note पे क्लिक किया तो आप देख पा रहे होंगे कि बाय आ रहा है, यानी तो सी आर डी आर आ रहा है, इनवॉइस मोड तो चेंज ही नहीं हुआ। और जैसे कि आप देख पाते हैं कि यहाँ पे ई आर पी के अंदर एक बटन आता था इनवॉइस मोड और आइटम मोड चेंज करने का, जो कि ऐसा बटन मुझे प्राइम में दिखाई नहीं दे रहा है। तो यहाँ पे जो बटन है वो चेंज मोड का है, तो आपको चेंज मोड के ऊपर जाना है और यहाँ पे आप आइए देखिए आइटम इनवॉइसेज आ गए पहले की जैसे। अगर आपको किसी और मोड पे जाना है, अकाउंटिंग इनवॉइस या इंटरेस्ट कैलकुलेट करनी है, तो उसके लिए भी आप यहाँ से जा सकते हैं, ठीक है। तो अभी इंटरेस्ट का टॉपिक अपनों नहीं पढ़ रहे हैं, तो सीधा हम एक काम करते हैं, आइटम इनवॉइसेज ओपन कर लेते हैं। किसको माल रिटर्न कर रहे हैं भाई, मोहन को माल रिटर्न कर रहे हैं, ठीक है। और अगर कोई चालान नंबर के थ्रू भेज रहे हैं तो वहाँ पे चालान नंबर दे देते हैं। यहाँ पे इसका ओरिजिनल इनवॉइस नंबर आपको देना है और मैं सीधा यहाँ से इसको रिटर्न कर देता हूँ टेन टेन पीस, ठीक है। और ये मैंने टेन टेन पीस है वो यहाँ से मैंने रिटर्न कर दिए हैं।
तो एक नॉर्मल सी प्रोसेस है और ये देखिए आपको इसका क्लियर हो चुका है। और अपनों ने यहाँ पे सी जी एस टी और S G S T mention कर दिया, ई वे बिल अपनों नो कर देते हैं और ये एंट्री मैंने कंप्लीट कर दी है। बस एक नॉर्मल सी छोटी सी प्रोसेस थी। तो ये मेरा परचेज रिटर्न और सेल्स रिटर्न भी कंप्लीट हो चुका है। अब मेरा जो पॉइंट आता है वो आता है debit note. जैसे मैं स्क्रीन आपको फिर से दिखाता हूँ, इनके ऊपर मैं आ चुका हूँ। वन नंबर पॉइंट मैंने क्लियर कर लिया है, सेकंड नंबर पॉइंट भी क्लियर कर लिया, थर्ड नंबर पॉइंट भी क्लियर कर लिया, फोर्थ नंबर पॉइंट भी क्लियर कर लिया, परचेज रिटर्न और sales return. Five number point हमारे पास में आता है debit note और credit note. देखिए debit note और credit note purchase return sales return नहीं होते हैं, ये एक नोट रिलीज किए जाते हैं एडजस्टमेंट के लिए। ध्यान से सुनिएगा, फिर मैं आपको प्रैक्टिकल करके बताता हूँ। सिचुएशन ये है कि हमने एक पार्टी से माल खरीदा, ठीक है, पचास हजार रुपए का। उस पार्टी ने हमें ऑफर दिया कि भाई अगर आप दस तारीख तक पेमेंट कर देते हैं तो हम आपको credit note रिलीज कर देंगे पाँच हजार रुपए का या पाँच सौ रुपए का या हजार रुपए का। तो वो credit note क्या होता है, हमारे लिए debit note होता है और वो हमारी वैल्यू को डायरेक्टली एडजस्ट कर देता है, यानी ये एक तरीके से हमारी इनकम होती है और वो हमारी टोटल वैल्यू को लेस कर देती है। ये थोड़ा कंफ्यूज हो गए होंगे आप, तो एक काम करता हूँ मैं इसको आपको टैली की स्क्रीन के ऊपर ही लेके चलता हूँ और वहां पे ज़्यादा बेटर तरीके से मैं आपको क्लियर करवाता हूँ। तो टैली की स्क्रीन पे फिर से हम आ गए हैं। तो यहाँ पे हम एक काम करते हैं, उस पार्टी का बैलेंस ओपन करके देखते हैं। जब भी किसी पार्टी को आपको स्टेटमेंट निकालना है तो हमेशा लेजर वाउचर को सर्च करें। तो गो टू पे गए और सीधा लेजर और सीधा अपना वाउचर पे चल लेते हैं और यहाँ पे हम ले लेते हैं मोहन को, क्योंकि जो भी हम एडजस्टमेंट कर रहे हैं मोहन से कर रहे हैं, ठीक है। अब मोहन का स्टेटमेंट ओपन हो चुका है, आप ध्यान से समझिएगा। यहाँ पे मैंने परचेज किया मोहन से, ठीक है। परचेज कितना किया, four six eight six double six triple zero का मैंने, यानी forty six lakh eighty six thousand rupees का अपनों ने यहाँ से माल खरीदा, ठीक है। और यहाँ पे हमने क्या किया, इसे रिटर्न कर दिया। ये देखिए debit note में कर दिया अपनों ने सोलह हजार दो सौ पचास, यानी फोर्टी सिक्स लाख का हमने माल खरीदा और सोलह हजार दो सौ पचास रुपए का हमने माल उसे रिटर्न कर दिया है, ठीक है। अब इसने क्या किया, हमें एक ऑफर दिया, यानी हमारी फोन पे बातचीत हुई, जो भी इसने ऑफर दिया, और ऑफर ये दिया कि इसने हमें एक credit note रिलीज कर दिया है। क्या कर दिया है, credit note. इसे यूं समझिए कि जब आप किसी पार्टी को माल बेचते हैं और उससे जब पैसा रिसीव करते हैं तो आप उसे क्या कहेंगे, क्रेडिट कहेंगे। पैसा जमा करने को क्रेडिट कहा जाता है और पैसा नाम करने को डेबिट कहा जाता है। अगर कोई पार्टी मेरे पैसे मांगती है और वो ये बोलती है कि मैंने आपके दस हजार रुपये क्रेडिट कर लिए हैं, तो इसका मतलब ये है कि उसने टोटल बैलेंस से मेरे दस हजार रुपये जमा कर लिए, यानी वो पार्टी मेरे पचास हजार रुपये मांगती है और उस पार्टी ने ये कहा कि हम आपको दस हजार रुपये का credit note रिलीज कर रहे हैं और डिफरेंस अमाउंट आपको पांच दिन के अंदर पेमेंट करना है। टोटल कितना मांगती है, पचास हजार रुपये।
दस हजार रुपये क्या रिलीज किया, credit note. Credit note का मतलब उसने दस हजार रुपये अपने अकाउंट्स में मेरे जमा कर लिए ऑलरेडी, तो अब वो मेरे कितने मांगती है, चालीस हजार, जो कि मुझे पांच दिन के अंदर उससे पेमेंट करना है फोर्टी थाउजेंड रुपीज का। और अगर मैंने फाइव डेज के अंदर फोर्टी थाउजेंड रुपीज का पेमेंट नहीं किया तो वो अब मुझे debit note रिलीज करेंगे, और debit note क्या हुआ, इंटरेस्ट हो गया, यानी उन्होंने मेरे क्या लगा दी, पेनल्टी लगा दी, और उस पेनल्टी के ऊपर अट्ठारह परसेंट ब्याज भी लगेगा। तो पहले credit note समझ लेते हैं, debit note अच्छे से असाइनमेंट में हमारा क्लियर हो जाएगा, थोड़ा ये कंफ्यूज करता है। तो मेनली credit note का मतलब है कि उस पार्टी ने अपना बैलेंस है जो मेरे मांगती है वो ऑटो ही जमा कर लिया है। तो जब भी आपको credit note मिले उसकी एंट्री आपको या तो debit note में करो या फिर जर्नल में करो। अब यहाँ पे भी एक क्वेश्चन ये बन जाता है कि सर हम credit note की एंट्री हमारे debit note में कब करेंगे या जर्नल में कब करेंगे। ध्यान से सुनना, अगर आपको काफी ज्यादा debit note या credit note रिसीव होते हैं, जो एडजस्टमेंट एंट्री रिसीव होती है काफी ज्यादा हो रहे हैं, तब बेटर ये रहेगा कि आप अपने credit note का एक अलग से वाउचर टाइप क्रिएट कर ले और उसके अंदर नोट रिसीव करने लग जाएं। और अगर आपको एक आधा ही आ रहा है महीने में, एक आधा ही अगर आपको आ रहा है तो नया वाउचर टाइप मत बनाओ, जर्नल के अंदर ही हम उसको एडजस्ट कर लेंगे। तो सिचुएशन ये है कि जो ये मोहन पार्टी है जो हमारे 46 लाख रुपीस मांगती है, इन्होंने हमें 50,000 रुपीस का credit note दे दिया, यानी उन्होंने अपने खाते में पचास हजार रुपए मेरे जमा कर लिए। तो मैं क्या करूंगा, मेरे खाते में भी तो पचास हजार नाम लिखूंगा। उन्होंने अपने खाते में पचास हजार क्रेडिट कर लिए और मैं अपने अकाउंट्स में फिफ्टी थाउजेंड रुपीज डेबिट कर लूंगा। कैसे करूंगा देखिए, तो मुझे किसी सीधा कहाँ जाना है, एंट्री करने के लिए जाना है वाउचर। मैं भी जर्नल में एंट्री कर रहा हूँ, एफ सेवन में एंट्री होती है। यहाँ पे मैंने डी आर में क्या लिया, मोहन लिया, फिफ्टी थाउजेंड रुपीज, ठीक है, एंटर। यहाँ पे मैं क्या करूंगा, अगेंस्ट रेफरेंस। अगेंस्ट रेफरेंस किस बिल के ऊपर मेरे को credit note रिलीज हुआ है, सी फाइव एट के ऊपर credit note मुझे रिलीज हुआ है, और एंटर प्रेस किया और यहाँ पे मैंने इसको एंट्री कर लिया credit note डिस्काउंट रिसीव के नेम से मैंने एक लेजर बना के रखा था और उसके अंदर ये एंट्री मैंने कर ली है, ठीक है। बैलेंस देखते हैं, तो मैं सीधा कहाँ गया, गो टू के अंदर गया और मैंने सीधा यहाँ पे सर्च किया लेजर वाउचर और यहाँ पे मैंने मोहन लिया। ये देखिए 46 लाख का था, सोलह हज़ार दो सौ पचास हमने रिटर्न कर दिया और यहाँ पे पचास हज़ार रुपये का credit note रिलीज हो गया। और यहाँ पे अब forty six lakh ninety nineteen thousand seven hundred fifty rupees का मुझे क्या करना है, पेमेंट करना है। तो मेनली जो credit note रिसीव होते हैं वो हमारे लिए इनडायरेक्ट इनकम होती है, और जो भी हमें debit note रिसीव हो गए वो हमारे लिए क्या होते हैं, इनडायरेक्ट एक्सपेंसेज हो जाते हैं। नॉर्मली debit note के ऊपर, debit note नॉर्मली नहीं, debit note पे तो होगा ही अठारह परसेंट जीएसटी एप्लीकेबल होगी होगी, और credit note पे नॉर्मली टोटल बिल के, यानी टोटल जो बिल होता है उसके बिल पे ही वो अमाउंट लेस होती है। लेकिन आजकल थोड़ा ट्रेंड बदल गया है, लोग credit note पे भी आपकी जीएसटी लेस करते हैं। अब वो credit note पे जीएसटी लेस हो गई तो आपको उसको क्या करना होता है, रिवर्स भी करना होता है, कुछ एडजस्टमेंट भी करने होते हैं। कई लोग क्या करते हैं, डायरेक्टली एंट्री भी कर लेते हैं, कई डायरेक्टली नहीं भी करते। तो ये काफ़ी सारे लोग क्या करते हैं, जर्नल में एंट्री कर लेते हैं। तो जर्नल में एंट्री करने से उसका रिटर्न के ऊपर इफेक्ट नहीं होता। रिटर्न के इफेक्ट में नहीं होने पर क्या हो गया कि आपकी फिर एक्सेस टैक्स आईटीसी क्लेम हो जाती है, तो काफ़ी सारे इश्यूज आ जाते हैं। तो अगर आपने एक्सेस आईटीसी क्लेम कर ली हो इस फीचर इस फीचर से, यानी हुआ क्या कि आपको credit note रिसीव हुआ और credit note के अंदर क्या हुआ कि उसने जीएसटी लगा के भेज दी, तो वो जीएसटी आपको क्या करनी होती है, रिफंड करनी होती है, यानी रिवर्स करनी होती है एक तरीके से। अगर उसकी एंट्री अगर आपने प्रॉपर नोट बना के करी है तब तो कोई प्रॉब्लम नहीं आती, लेकिन आपने उसकी एंट्री जर्नल में कर ली तो वो आपके अकाउंट्स में शो नहीं करेगा, जीएसटी वाले अकाउंट्स में शो नहीं करेगा, यानी रिटर्न में शो नहीं करेगा। तो उस वजह से क्या हुआ कि आपकी एक्सेस आईटीसी हो जाएगी। तो यहाँ पे छोटा सा पेच हो जाता है और आपके लिए वो प्रॉब्लम भी क्रिएट करता है। तो उसको आप सही कैसे करेंगे, रिटर्न में कैसे सही करेंगे, वो हम हमारे असाइनमेंट के अंदर बेटर तरीके से क्लियर करेंगे। तो जैसा कि मैंने आपको कहा था कि होलसेल का टॉपिक काफ़ी लंबा होने वाला है, जो सिंगल क्लास या डबल क्लास में कंप्लीट नहीं होगा, कम से कम फोर पार्ट के अंदर ये टॉपिक कंप्लीट होने वाला है। तो आज की क्लास में हम इतना ही पढ़ेंगे, बाकी जो पॉइंट्स है वो नेक्स्ट क्लास के अंदर हम पढ़ने वाले हैं, यानी नेक्स्ट पार्ट में पढ़ने वाले हैं, और पार्ट वो काफ़ी जल्दी आ जाएगा, लेट नहीं आएगा। और नेक्स्ट पार्ट के साथ ही हम उसका असाइनमेंट भी आपको रिलीज कर देंगे। तो अगर आपको आज की क्लास अगर पसंद आई हो तो कमेंट बॉक्स में हमें बताना ना भूलिएगा, और अभी तक अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो तुरंत सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें। अगर आप सभी के पास में हमारे क्लासेस को लेकर कोई सजेशन हो या कोई फीडबैक हो तो comments section में बताना ना भूलिएगा, जिससे कि हम हमारी क्लासेस के अंदर और भी ज़्यादा इंप्रूवमेंट ला सकें। Thanks for attending.